नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं Sara sach. आज इस वीडियो में जानेंगे पांच दिन से तड़प रही Ankita ने तोड़ा दम, एक तरफा प्यार में Shahrukh ने petrol छिड़क कर लगा दी थी आग। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। झारखंड के Dumka में मंगलवार को Shahrukh नामक एक युवक ने एक तरफा प्यार में असफल होने पर बारहवीं छात्रा रही करीब सोलह साल की नाबालिग को जिंदा जला दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। मृतका का नाम Ankita है। बारहवीं की मार्कशीट के मुताबिक Ankita की उम्र पंद्रह वर्ष नौ महीने दो दिन की थी। Ankita की मौत के बाद Dumka में विरोध शुरू हो गया है। इसे देखते हुए जिला प्रशासन ने Dumka में धारा एक सौ चौवालीस लागू कर दी है। Dumka पुलिस अधीक्षक अंबर लकड़ा ने बताया कि रांची स्थित रिम्स में इलाज के दौरान रविवार तड़के ढाई बजे Ankita की मौत हो गई। उन्होंने बताया कि पोस्टमार्टम के बाद Ankita का शव Dumka लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि युवती के जेरुआडीह मोहल्ले स्थित घर पर सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। दरअसल तेईस अगस्त को अल्पसंख्यक समुदाय से ताल्लुक रखने वाले Shahrukh ने एक तरफा प्यार में असफल होने पर पड़ोस के व्यवसायी संजीव सिंह की बेटी Ankita पर देर रात सोते समय खिड़की से petrol उड़ेल कर आग लगा दी थी, जिसमें वह नब्बे प्रतिशत जल गई थी। Ankita को पहले Dumka अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां से रांची रिम्स के लिए रेफर कर दिया गया। यहां इलाज के दौरान आज उसकी मौत हो गई है। Ankita के पिता बताते हैं, वह पिछले कुछ दिनों से मेरी बेटी Ankita को परेशान करता था। दस बारह दिन पहले उसने Ankita की किसी सहेली से उसका फोन नंबर ले लिया और उसे बार बार फोन कर तंग करने लगा। मेरी बेटी ने ये बातें मुझसे बताई तो मैंने पहले तो इग्नोर कर दिया, लेकिन बाईस अगस्त की शाम उसने Ankita को फोन कर कहा कि अगर वो उससे नहीं मिलेगी तो उसे जान से मार देगा। Ankita ने मुझसे ये सारी बात भी बताई। तब तक रात हो चुकी थी। मैंने सोचा कि सुबह होने पर Shahrukh और उसके घर के लोगों से इस मुद्दे पर बातचीत करेंगे। इसी बीच तेईस अगस्त की अहले सुबह उसने खिड़की के बगल में सोई मेरी बेटी पर petrol छिड़क कर जलती माचिस की तीली फेंक दी। इसमें Ankita बुरी तरह झुलस गई और अंततः हम उसकी जान नहीं बचा सके। मेरी मासूम बेटी मर गई और हम रो रहे हैं। बता दें कि Ankita के झुलसने के कुछ ही घंटे बाद Dumka के उपायुक्त रविशंकर शुक्ल ने उनके दादा अनिल सिंह को एक लाख रुपए का चेक भेजा था। डी सी ने तब कहा था कि प्रशासन उनके परिवार के साथ है और Ankita को बेहतर इलाज कराया जाएगा। रिम्स में उनका इलाज कराने वाले एक एक डॉक्टर ने कहा कि वे सिर्फ पैंतालीस प्रतिशत जली थी, उनके चेहरा ठीक था लेकिन शरीर बुरी तरह से झुलस गया था। हालांकि उन्हें बचाया नहीं जा सका। वहीं अब उसकी मौत पर सियासत चल रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता रद्द किए जाने की अटकलों के कारण झारखंड में जारी सियासी हलचल के बीच मुख्य विपक्षी भारतीय जनता पार्टी को इस घटना से एक मुद्दा मिल गया है। बी जे पी विधायक दल के नेता व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी सोमवार की शाम Dumka जाकर Ankita के परिजनों से मिलने वाले हैं। उनके प्रतिनिधि पिंटू अग्रवाल ने मीडिया को यह जानकारी दी है। जानकारी होगी बाबूलाल मरांडी ने ट्वीट कर कहा, जिस अस्पताल की कुव्यवस्था पर माननीय हाईकोर्ट ने यहां तक कह दिया कि इसे बंद क्यों नहीं कर देते, जहां पैरासीटामोल और सिरिंज तक नहीं हो, वहां गंभीर रूप से झुलसी बच्ची को बेहतर इलाज की कितनी अपेक्षा की जा सकती है। और स्वास्थ्य मंत्री निर्लज्जता से कहते हैं कि इलाज में कोई कमी नहीं हुई है। उन्होंने Dumka में पदस्थापित एक डी एस पी पर भी सांप्रदायिक और आदिवासी विरोधी होने के आरोप लगाए और उन्होंने इस मामले से अलग रखने की मांग की। इसी बीच मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Ankita के परिजनों के लिए दस लाख के मुआवजे की घोषणा की है। सी एम ने कहा कि Ankita बिटिया को भावभीनी श्रद्धांजलि। Ankita के परिजनों को दस लाख रुपए की सहायता राशि के साथ इस घृणित घटना का फास्ट ट्रैक से निष्पादन हेतु निर्देश दिया गया है। पुलिस महानिदेशालय को भी उक्त मामले में एडी ए डी जी रैंक अधिकारी एवं अनुसंधान की प्रगति पर शीघ्र रिपोर्ट देने हेतु निर्देश दिया गया है। आज की वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए देखते रहे Sara sach.